So hey everyone my name is Umesh. देखिए, जब किसी को कोई काम करना हो लेकिन वो उस काम को ना करे किसी भी रीजन से, तो हम उसको उसकी जिम्मेदारियों का एहसास दिलाते हुए, उसको उसके काम का एहसास दिलाते हुए अक्सर इस तरह के सेंटेंसेस बोलते हैं, जैसे कि तुम तो कल आने वाले थे, तुम तो कहीं जाने वाले थे, तुम तो मुझे कॉल करने वाले थे। तो ऐसे सभी सेंटेंसेस को english में बोलने के लिए हम एक फ्रेज का यूज करते हैं और वो फ्रेज है you were Supposed to. सबसे पहले आप बोलेंगे you were Supposed to, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और लास्ट में ऑब्जेक्ट। जैसे कि तुम तो कहीं जाने वाले थे, you were Supposed to go somewhere. Guys, आपको ध्यान रखना है कि आपको किस वर्ड पर स्ट्रेस देना है, तभी आप एग्जैक्ट मैसेज कन्वे कर पाएंगे, नहीं तो आपके पूरे सेंटेंस का मीनिंग चेंज हो सकता है। जैसे कि हिंदी में मैंने बोला तुम तो कहीं जाने वाले थे, जाने पर जोर दिया, तो इसीलिए मैंने english में भी गो पर जोर दिया। जैसे कि तुम तो कहीं जाने वाले थे, you were Supposed to go somewhere. तुम तो कल आने वाले थे। देखिए मैंने हिंदी में बोला तुम तो कल आने वाले थे, मैंने कल पर जोर दिया, तो english में भी मैं येस्टरडे पर जोर दूंगा। जैसे कि you were Supposed to come yesterday. तुम तो मुझे कॉल करने वाले थे, you were Supposed to call me. तुम तो बर्गर खिलाने वाले थे मुझे, you were Supposed to get me burger. Get someone something का मतलब होता है किसी को कुछ खिलाना या फिर दिलाना, मतलब पे आप करेंगे। इस पर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो तो आप देख सकते हैं। उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया गया है। चलिए कुछ और एग्जांपल देखते हैं, जैसे कि तुम तो वहीं रुकने वाले थे, you were Supposed to stay there. तुम तो लहंगा पहनने वाली थी, you were Supposed to wear lehenga. तुम तो अपने पेरेंट्स से बात करने वाले थे, you were Supposed to talk to your parents. तुम तो कुर्ता खरीदने वाले थे, you were Supposed to buy kurta. तुम तो कुछ लाने वाले थे मेरे लिए, you were Supposed to bring something for me. आप ब्रिंग की जगह पर फैच का यूज भी कर सकते हैं। फैच का मतलब भी होता है कुछ लाना। देखिए अगर आप अपनी बात नहीं कर रहे, किसी और की बात कर रहे हैं, इस केस में आप यू की जगह पर उस सब्जेक्ट को बोलेंगे जिसकी आप बात कर रहे हैं, और अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर की जगह पर वॉज का यूज होगा। बाकी सारा रूल सेम रहेगा। जैसे कि वो तो कहीं जाने वाला था, he was Supposed to go somewhere. वो दोनों तो शादी करने वाले थे, to get married. So guys, हमेशा की तरह होमवर्क की बारी, एक सेंटेंस आप सभी के लिए। आज सेंटेंस मैं नहीं दूंगा, आपको खुद अपनी मर्जी से इस फ्रेज का यूज करके एक सेंटेंस बनाना है और कमेंट में लिखना है। देखते हैं कितने लोग एक सेंटेंस बना पाते हैं। तो गाइज मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए लेसन के साथ। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, वैसे काफी इजी है। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।